और बच्चा लोग कैसे हो? चलो चलते हैं कुछ नया सा करने। बच्चों, सुंदर व स्वस्थ रहने के लिए हम सभी प्रयास करते हैं और करने भी चाहिए। सही खान पान, कई कदम पैदल चलने के लिए, योगा और तो और हल्की फुल्की एक्सरसाइज। इस तरीके से हम बहुत सारा ध्यान अपने लिए रखते हैं और हम सभी को रखना भी चाहिए। लेकिन कई बार कई मुसीबतें बिना न्योता दिए ही आ जाती हैं, जैसे कि इस गर्मियों में पथरी की प्रॉब्लम, स्टोन की प्रॉब्लम कई जगह सुनने को मिलती है। आज यही हमारा टॉपिक रहेगा इस वीडियो के लिए। बच्चों, अब आपके मन में एक सवाल तो ज़रूर आएगा कि आप कोई डॉक्टर हैं जो आप पथरी का कुछ इलाज के बारे में बताएंगे? बिल्कुल नहीं, मैं कोई डॉक्टर वॉक्टर नहीं हूँ, लेकिन छोटे-छोटे जो एक्सपीरियंस मेरे पास हैं वो आपके साथ शेयर करूंगी, जिससे कई सारी प्रॉब्लम आप बिना डॉक्टर के ही ठीक कर सकते हो। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको कोई प्रॉब्लम हो आप डॉक्टर को ना दिखाओ, फ़ौरन चेक कराना चाहिए। जब डॉक्टर की तरफ से पता चल जाए, दवाई भी शुरू हो जाए और स्टोन के बारे में पता चल जाए, तो कुछ ऐसे काम घर में करने चाहिए जिसकी वजह से उनकी तकलीफ कम की जा सके या धीरे-धीरे वो तकलीफ ख़त्म ही हो जाए। है ना बढ़िया मज़े की बात। तो चलिए शुरू करते हैं टिप नंबर पहला, जो कि ये है, हमें पानी दिन भर में भरपूर पीना चाहिए। पानी की कमी की वजह से अक्सर स्टोन की प्रॉब्लम आ जाती है और स्टोन ही नहीं, पेट में कई सारी प्रॉब्लम भयंकर सी भयंकर आ जाती हैं। पानी ज़्यादा पीने की वजह से गट साफ होता है, विषैले पदार्थ हमारे बाहर निकलते हैं यूरिन के थ्रू, स्टूल के थ्रू, जिसकी वजह से कई प्रॉब्लम तो ऐसे ही ख़त्म हो जाती है।
दूसरी चीज़ है बच्चों, यूं तो हम सुनते आए हरी सब्जियां बहुत बेस्ट हैं, धनिया से लेकर पालक, मेथी, हर टाइप की सब्जियां हमारे लिए बेस्ट हैं, पर क्या वो बेस्ट तब हैं जब हम हल्के से धोकर उन्हें बना लेते हैं? पालक को एक बार जब आप धोकर आप रख देते हो, उसके बाद आप काटना शुरू करते हो, कभी आपने नोटिस किया है पालक को एक बार पानी में डालकर छोड़ दीजिए, उसके बाद थोड़ी देर बाद देखेंगे काफ़ी सारी मिट्टी नीचे बैठ जाती है। तो हमेशा हरी सब्जी को जब भी धोते हो वो काफ़ी नहीं है, उसे पानी में छोड़ दीजिए। जब छोड़ देते हो ना, उसके बाद अपने आप उसकी मिट्टी जब नीचे बैठ जाती है, उसके बाद ही निकाल कर एक बार और वॉश करके आपको कट करके बनानी चाहिए। अगर हम ये ध्यान नहीं देंगे तो धीरे-धीरे ये जो बालू, ये रेती जो दिख रही है, हमारे पेट में चली जाती है, जिसका हमें पता ही नहीं चलता कब स्टोन का रूप ले लेती है।
और हाँ बच्चों, चैनल पर अगर नए आए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। जब कभी हम प्याज वगैरह काटते हैं तो जल्दबाजी में मैंने कई लोगों को ऐसा देखा है कि प्याज का जो रूट पार्ट है, शूट पार्ट है, उसे भी उसी में यूज़ कर लेते हैं। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। रूट पार्ट, शूट पार्ट को पूरी तरीके से निकाल कर ही प्याज को यूज़ करना चाहिए।
कभी भी ये प्याज का रूट पार्ट हमें नहीं खाना चाहिए।
एक और चीज़ जो कि डॉक्टर भी आपको सलाह देगा, टमाटर। टमाटर का कितना भी सुंदर टमाटर क्यों ना हो, उसका जो आई वाला पार्ट होता है उसको काफ़ी हद तक निकाल देना चाहिए। इससे भी पथरी से बचा जा सकता है। ये छोटे-छोटे एक्सपीरियंस हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। और हाँ, खुदा न खास्ता किसी को स्टोन की प्रॉब्लम ऑलरेडी हो गई है तो डॉक्टर आपको मना करेगा टमाटर खाने से। टमाटर खाने से मतलब है जो टमाटर के बीज होते हैं ना अंदर, स्किन खा सकते हो, जो बीज होते हैं उसे आप छान दीजिए, बीज को अलग कर दीजिए, फिर ही उस पेशेंट को आप वो टमाटर खिलाइए, जैसे दाल में डालकर या सब्जी में डालकर। बीज उन्हें कभी भी नहीं देना है। तो ये छोटी-छोटी बातें हमें पता होनी चाहिए बच्चों। ये सारी ट्रिक्स मेरी कैसी लगती हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, शेयर ज़रूर किया कीजिए फ्रेंड्स और फैमिली को। कई बातों से हम अनजान रहते हैं, ये हमें पता होनी चाहिए। अब आते हैं मेन पार्ट पे, वो है दाल को लेकर। जैसे कि दाल, दाल बहुत हेल्दी होती है, सभी जानते हैं, प्रोटीन युक्त दाल होती है। लेकिन हम करते क्या हैं, बहुत लोगों को मैंने देखा है दाल धोई और कुकर में चढ़ा दी। बिल्कुल नहीं, दाल को कम से कम चार घंटा पहले भिगोना चाहिए। ये हमारे लिए बेस्ट है। जो भी पेस्टिसाइड इस पर किया हो वो भी निकल जाएगा और दाल जब फूलेगी तभी आपको फ़ायदा करेगी। और उसमें से भी सबसे बेस्ट दाल स्टोन के लिए kulthi ki dal होती है, जिसका दूसरा नाम है horse gram. आप हॉर्स से ही समझ सकते हो कितनी ताकतवर ये दाल होगी। बहुत सारे फायदे हैं इसके, खास तौर से स्टोन के लिए बेस्ट मानी गई है। और हाँ, इसको जब आप धोगे ना, उसके बाद भिगाओगे तो जब इसका शेप देखोगे तो किडनी नुमा इसका शेप होगा। बाहर से ऐसे लगेगा जैसे कि ये मसूर की दाल है छिलके वाली, पर वो नहीं, ये kulthi ki dal थोड़ी अलग होती है। आप जानते हो बच्चों, जब मैंने ये kulthi ki dal आपको दिखाने के लिए मंगाई थी, मैंने उस दुकानदार को बोला मुझे kulthi ki dal चाहिए, आप भेज दीजिए। कहते हैं क्यों, घर में किसी को प्रॉब्लम है क्या स्टोन की? मतलब वो बंदा भी जानता है ये स्टोन को निकालने में बहुत मदद करता है। इसके अंदर वो शक्ति है जो कि हमारे अंदर अगर स्टोन है वो धीरे-धीरे उसको तोड़कर यूरिन के थ्रू निकाल देता है।
kulthi ki dal पोषक तत्वों का खजाना है। kulthi ki dal को यदि रोज खाएं तो किडनी में स्टोन की होने वाली समस्या से बचा जा सकता है। इसके अलावा kulthi ki dal खाना डायरिया, पाइल्स, अल्सर आदि बुखार, बहुत सारी प्रॉब्लम में kulthi ki dal बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। kulthi ki dal कोलेस्ट्रॉल भी कम करती है। इस प्रकार देखा जाए तो kulthi ki dal पौष्टिक तत्वों से भरपूर होती है। कई बीमारियों से लड़ने की क्षमता रखती है kulthi ki dal. दाल में भरपूर मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो पाचन शक्ति को मजबूत करता है। kulthi ki dal पथरी के लिए ही क्यों? kulthi ki dal में फेनोलिक एसिड पाया जाता है जो कि किडनी स्टोन को धीरे-धीरे गलाने में मदद करती है। अब बारी आती है बच्चों, आपको ये बताऊं कि kulthi ki dal, ये देखिए, ये जैसे है ना सूखी दाल, इसे हम पहले भिगाएंगे। अब जब भिगाएंगे ना तो ये देखिए, भिगोकर पहले तो आप दाल को अच्छे से धो लीजिए। धोने के बाद आप क्या कीजिए, साफ पानी भरकर इसे ढक कर रख दीजिए। ओवरनाइट जब मैंने दाल को भिगो के रखा है तो इसका पानी देख रहे हैं और इसका शेप देखिए, बिल्कुल किडनी जैसा शेप है। ऐसा लग रहा है छोटा रवास का बीज है और ये पानी बिल्कुल रेड कलर का हो गया है। मतलब ये दाल का जो पूरा तत्व है, जो इसमें क्षमता रखता है तत्व, जो हमारे स्टोन को निकालने में मदद करता है, वो इसमें इन्फ्यूज हो चुका है। तो जिन्हें पथरी की प्रॉब्लम है उन्हें सुबह ये दाल वाला पानी भी पीना चाहिए। आधा ग्लास करीब आप पानी पी लीजिए, बाकी का जो पानी है उसमें और पानी मिलाकर इस दाल को पका सकते हो। इस दाल को जिस पेशेंट को आप बना के दे रहे हो उसमें टमाटर वगैरह प्याज कुछ ना डालें, बस नमक, जीरा, हींग डालकर आप इसमें तड़का लगा सकते हैं। अभी तो मैं इसे नमक और हल्दी, थोड़ा सा घी डालकर मैं इसे सॉफ्ट कर रही हूँ। ये ओवरनाइट भीगने के बाद भी सॉफ्ट होने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगाती है। आप इसे अच्छे से सॉफ्ट कीजिए, उसके बाद आप हींग जीरे का तड़का लगाकर इसे खा सकते हो। जिसको स्टोन की प्रॉब्लम है वो ये kulthi ki dal को थोड़ा ज़्यादा कंज्यूम करे, उसका पानी पिए। और ये क्यों करे ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। तो इस तरीके से हम बहुत बड़ी प्रॉब्लम से बच सकते हैं। मतलब दवाई तो हम ले रहे हैं, हम डॉक्टर को दिखा चुके हैं, दवाई हम ले रहे हैं, साइड बाय साइड यदि ये प्रिकॉशन लिए और ये हमने दाल वगैरह का कंज्यूम करना शुरू किया तो हम अनजाने में बहुत सारी प्रॉब्लम को ख़त्म कर देंगे और उस स्टोन को धीरे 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 गला कर निकाल सकते हैं। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें अगर आप इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं। वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए।
तो जिसे भी, अगर किसी को भी किसी वजह से भी स्टोन की प्रॉब्लम है तो आप kulthi ki dal खिलाइए, कुल्थी का पानी पिलाइए। तो कुल मिला के छोटे-छोटे यदि हमने प्रिकॉशन लिए तो इस बहुत बड़ी डेंजरस सी बीमारी से बच सकते हैं।